Welcome to struggle classes, जहां हम बात करेंगे 6 दिसंबर 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs की। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए। अगर आप किसी भी competetive exam की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित ही आपके एग्जाम से Current Affairs के एक भी क्वेश्चन छूटने वाले नहीं है। बस आप डेली मॉर्निंग में वीडियो देखने की हैबिट बना लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में विश्व मृदा दिवस कब मनाया गया है? तो 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया गया है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। विश्व मृदा दिवस यानी कि वर्ल्ड सॉइल डे हर साल 5 दिसंबर को मनाया जाता है। अब यह विश्व मृदा दिवस मनाया क्यों जाता है? तो मानव कल्याण, खाद्य सुरक्षा और पारिस्थितिकी प्रणालियों के महत्वपूर्ण मिट्टी की गुणवत्ता के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 5 दिसंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय वॉलंटियर दिवस भी मनाया गया है। अब यह दिवस वाला क्वेश्चन है तो दिसंबर में जितने भी दिवस मनाए गए उसे आप मेरे साथ बोलिए। 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस और बीएसएफ ने अपना छप्पनवां स्थापना दिवस मनाया। 2 दिसंबर को विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस और अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस मनाया गया। 3 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया गया और 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस और अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रेटिंग हासिल की है? तो अभी इंग्लैंड के खिलाड़ी डेविड मलान ने टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रेटिंग हासिल की है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इंग्लैंड के खिलाड़ी डेविड मलान ने M R F tyres I C C men's T twenty player ranking में बल्लेबाजों में सबसे अधिक रेटिंग 915 रेटिंग हासिल की है। 900 से अधिक रेटिंग हासिल करने वाले ये पहले खिलाड़ी हैं। इसके पहले ऑस्ट्रेलिया के आरोन फिंच ने 900 रेटिंग हासिल की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी भारतीय कंपनी फॉर्च्यून रेटिंग 2020 में पहले स्थान पर है? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज फॉर्च्यून रेटिंग 2020 में पहले स्थान पर है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। रिलायंस इंडस्ट्रीज 500 भारतीय कंपनियों की फॉर्च्यून रेटिंग में पहले स्थान पर है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन दूसरे स्थान पर है। तेल और प्राकृतिक गैस निगम तीसरे स्थान पर है। भारतीय स्टेट बैंक चौथे स्थान पर है। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन पांचवें स्थान पर है। टाटा मोटर्स छठवें स्थान पर है। राजेश एक्सपोर्ट्स सातवें स्थान पर है। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज आठवें स्थान पर है। आईसीआईसीआई बैंक नौवें स्थान पर है और लार्सन एंड टुब्रो दसवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन फिट इंडिया मूवमेंट का एम्बेसडर बने हैं? तो अभी Kuldeep Handu fit India movement का एम्बेसडर बने हैं। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यह इमेज में कुलदीप हांडू जो फिट इंडिया मूवमेंट का एम्बेसडर बने हैं।
ये राष्ट्रीय स्तर पर छह और इंटरनेशनल स्तर पर ग्यारह गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। अब यह फिट इंडिया मूवमेंट क्या है? इसकी स्थापना 2019 में भारतीयों को स्वस्थ और फिट जीवन शैली का मार्ग प्रशस्त करने के लिए की गई थी। इसके संस्थापक सुपर्णो सतपथी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सिस बैंक ने Axis bank RuPay business credit card launch किया है, यह किसके द्वारा संचालित है? तो अभी एक्सिस बैंक ने Axis bank RuPay business credit card launch किया है, यह वीजा द्वारा संचालित है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एक्सिस बैंक ने M S M E S के लिए Axis bank RuPay business credit card launch किया है। M S M E S यानी कि micro small and medium enterprises, यह संपर्क रहित सब ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड है जो कि वीजा द्वारा संचालित है। एक्सिस बैंक भारत में तीसरा सबसे बड़ा निजी क्षेत्र का बैंक है। इसका मुख्यालय मुंबई में है और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर यानी कि M D and C E O Amitabh Chaudhry हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जफरुल्लाह जमाली का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो जफरुल्लाह जमाली का निधन हुआ है, ये पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री थे। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह इमेज में जफरुल्लाह जमाली जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये पाकिस्तान के पंद्रहवें प्रधानमंत्री थे। अब यह पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री थे तो ए मैप में पाकिस्तान, पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है, मुद्रा पाकिस्तानी रुपया और यहाँ के प्रधानमंत्री इमरान खान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ग्लोबल टीचर प्राइज पुरस्कार मिला है? तो अभी रंजीत सिंह दिसाले को ग्लोबल टीचर प्राइज पुरस्कार मिला है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। यह इमेज में रंजीत सिंह दिसाले जिन्हें ग्लोबल टीचर प्राइज पुरस्कार मिला है। यह महाराष्ट्र के सोलापुर जिले के परितेवाड़ी गांव के जिला परिषद प्राथमिक विद्यालय के सरकारी शिक्षक हैं। इन्होंने यह पुरस्कार अपने गांव में लड़कियों की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए जीता है। इस पुरस्कार में एक मिलियन डॉलर यानी कि सात दशमलव चार करोड़ रुपए की राशि प्रदान की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ के मुख्यमंत्री ने माजेरहाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल रखा है? तो अभी पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ने सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर माजेरहाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल रखा है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ने माजेरहाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल रखा है तो ए मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल का गठन 26 जनवरी 1950 को हुआ था। राजधानी कोलकाता है और यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी कोलकाता है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और राज्यपाल जगदीप धनखड़ है। सीटों की बात करें तो लोकसभा में बयालीस सीट, राज्यसभा में 16 सीट, विधानसभा में दो सौ पंचानवे सीट है। नेपाल, सिक्किम, भूटान, असम, बांग्लादेश, ओडिशा, झारखंड और बिहार की सीमा पश्चिम बंगाल की सीमा से मिलती है। राजकीय पशु बंगाल बाघ है। राजकीय पक्षी श्वेत कंठ कौड़िल्ला है। राजकीय वृक्ष चितौन का है और राजकीय पुष्प हरसिंगार है। यहाँ का प्रमुख नेशनल पार्क है सुंदरबन नेशनल पार्क। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में बेल आइकन के बटन पर प्रेस जरूर कर दीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।